तथागत बुद्ध और उनकी धर्म विज्ञान सम्यक संदर्भ की उत्पत्ति भाग तीन। तो स्वागत है आपका मेरे scientific history story channel पर। तो चलिए शुरू करते हैं। मनुष्य शरीर तीन महाभूतों से निर्मित होता है। मनुष्य अपनी उत्पत्ति के लिए नौ महीने के चक्र से गुजरता है और एक शिशु के रूप में उसकी उत्पत्ति होती है। धीरे धीरे वह वयस्क होता है और उसका चित्त जागृत होता चला जाता है। चित्त को शक्ति चेतना से मिलती है। चेतना उष्णता से शक्ति प्राप्त करती है। उष्णता तीनों महाभूतों से मिलती है और तीनों महाभूत प्रकृति से मिलते हैं। मनुष्य का चित्त चंचल होता है, वह सभी दिशाओं में भटकता है। यहाँ उसको एक संदर्भ के मार्गदर्शन की आवश्यकता होती है। यदि मनुष्य को संदर्भ मार्गदर्शन होता है तो वह मध्यम मार्ग या सम्यक संदर्भ कहलाता है। मध्यम मार्ग या सम्यक संदर्भ की उत्पत्ति के लिए क्षमाशीलता एवं अपेक्षा की उत्पत्ति, दानशीलता की उत्पत्ति, नैष्कर्म्य की उत्पत्ति, नैतिकता एवं सत्य की उत्पत्ति, अस्थितान एवं वीर्य की उत्पत्ति, करुणा एवं मैत्री की उत्पत्ति महत्वपूर्ण है। पहला, क्षमाशीलता एवं अपेक्षा की उत्पत्ति। जब मनुष्य दूसरों को हताहत न करने की पवित्रता को धारण करता है, स्वीकारता है, तो वह किसी भी प्राणी को कष्ट नहीं पहुंचाता है, किसी को हताहत नुकसान नहीं करता है और अहिंसा के मार्ग का पालन करता है, नियम का पालन करता है। यह पवित्रता उत्पन्न होने पर मनुष्य में सम्यक समाधि का मार्ग उत्पन्न होता है। सम्यक समाधि द्वारा चित्त की स्थायी एकाग्रता उत्पन्न होती है, जिससे पांचों बंधनों लोभ, द्वेष, आलस्य, संदेह एवं निश्चय से दूर रहा जा सकता है। जब मनुष्य इन पांचों बंधनों से मुक्त हो जाता है अथवा निर्वाण प्राप्त कर लेता है, जिससे उसमें क्षमा करने की शक्ति उत्पन्न होती है और लक्ष्य की ओर बढ़ने की शक्ति उत्पन्न होती है, जिससे वह प्रिय अप्रिय फल न देखकर लगातार लक्ष्य की तरफ बढ़ता रहता है। दूसरा, दानशीलता की उत्पत्ति। मनुष्य में जब चोरी न करने की पवित्रता उत्पन्न होती है तो वह चोरी नहीं करता है, अर्थात दूसरों की वस्तु को जबरदस्ती अपनी नहीं बनाता है। इस पवित्रता के उत्पन्न होने के बाद उसमें सम्यक आजीविका और सम्यक कर्मांत की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है।
सम्यक आजीविका से वह ऐसी आजीविका उत्पन्न करता है कि उससे किसी अन्य शक्ति को हानि नहीं पहुंचती है और न ही किसी के साथ अन्याय होता है। सम्यक कर्मांत से उसमें सदाचरण उत्पन्न होता है, सदाचरण उत्पन्न होता है। सम्यक आजीविका और सम्यक कर्मांत का मार्ग जब मनुष्य में उत्पन्न होता है, वह हर जगह सम्मानित होता है और उसे मानसिक शांति प्राप्ति होती है प्राप्त होती है। जब उसमें दानशीलता का मार्ग उत्पन्न होता है, दान देना बहुत बड़ा पुण्य कार्य होता है। दान से अपंग, असहाय और दीन दुखियों को मदद मिलती है। तीसरा, नैष्कृम्य की उत्पत्ति। जब मनुष्य व्यभिचार न करने के पथ पर अग्रसर होता है तो वह काम भोग संबंधी मिथ्याचार से दूर रहता है। जब मनुष्य ऐसे सद्गुणों से वशीभूत हो जाता है तब उसमें सम्यक दृष्टि की प्रकृति उत्पन्न होती है। सम्यक दृष्टि यथार्थ बुद्धि उत्पन्न होने पर मनुष्य सांसारिक अंधकार रूपी कारागृह से मुक्त हो जाता है और उसमें ज्ञान रूपी प्रकाश की गुंज उत्पन्न होती है, जिससे वह नैष्कृम्य के मार्ग पर अग्रसर होता है। नैष्कृम्य के मार्ग पर चलने से वह सांसारिक भोग विलासों को त्याग कर देता है, जिससे वह सुख समृद्धि के साथ अपना जीवन यापन करता है। चौथा, नैतिक एवं सत्य की उत्पत्ति। जब मनुष्य झूठ न बोलने की पवित्रता को धारण करता है तो उसमें झूठ न बोलने की प्रवृत्ति उत्पन्न होती है। जब मनुष्य ऐसे सद्गुणों से वशीभूत हो जाता है तब उसमें सम्यक वाणी और सम्यक स्मृति का मार्ग प्रशस्त होने से उसकी वाणी में कड़वाहट नहीं होती और वह कटु बात से दूर रहता है। जो कुछ भी वह बोलता है उसमें कटुता नहीं होती, आनंद होता है, मैत्री होती है, उसमें दृष्टिता होती है। यह स्वीकार करने योग्य होता है और उसका सभी स्वागत करते हैं। सम्यक स्मृति सतत जागरूकता विचारशीलता को बनाए रखती है। वह बुरी भावनाओं को चित्त में घुसने नहीं देती है, जिससे वह पांचों बंधनों को मुक्त रहता है। लोभ, द्वेष, आलस्य, संदेह एवं अनिश्चय।
जब मनुष्य की सम्यक वाणी होती है तो उसका नैतिक स्वभाव भी अच्छा होता है। वह झूठी निंदा नहीं करता है, वहाँ सुनी तो यहाँ नहीं कहता, जिससे वहाँ के लोगों और यहाँ के लोगों में संकट उत्पन्न हो। सौहार्द को बढ़ाने वाला, मैत्री को स्थापित करने वाला होता है। शांति स्थापित करने के उद्देश्य से ही वह बोलता है। मेल मिलाप कराने में ही उसे आनंद होता है, प्रसन्नता होती है और हर्ष होता है। सम्यक स्मृति से सत्य उपजता है, जिससे वह हमेशा सत्य बोलता है। यह गप मारने वाला नहीं होता, यह असत्य से दूर रहता है। समयानुसार सत्य के अनुरूप बोलता सदा लाभकारी होता है, सिद्धांत के अनुसार होता है। वह ऐसी बात बोलता है जो समयानुकूल हो, ऐसे बात जो याद रहे, ऐसी बात जो ज्ञान से भरी हो, ऐसी बात जो ठीक से कही गई हो तथा ऐसी बात जो हितकर हो। पांचवा, अधिष्ठान एवं वीर्य की उत्पत्ति। जो मनुष्य नशाखोरी न करने की पवित्रता को अपनाते हैं, वे नशे, तमाशे, जुआरी, सट्टाबाजी एवं हिंसा से दूर रहते हैं। जब मनुष्य इन सद्गुणों से अभिभूत हो जाता है, तब उसमें सम्यक संकल्प एवं सम्यक व्यापन पैदा होता है। सम्यक संकल्प मनुष्य के मनोबल को जागृत और क्रियाशील बनाता है। पर्याप्त प्रकाश मिलने पर मनुष्य उन मनोबल का मार्गदर्शन करता है और इस प्रकार मनुष्य बंधन मुक्त हो जाता है। और बंधन मुक्त होने पर मनुष्य अपने मन को किसी भी दिशा में दौड़ा सकता है। सम्यक व्यायाम अविद्या को नाश करने का ठीक प्रयास करता है। इस प्रयास से मनुष्य सांसारिक अंधकार से मुक्त हो जाता है और चित्त से ऐसी प्रवृत्तियों को उत्पन्न करता है जो सम्यक मार्ग की आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होता है और इस प्रवृत्तियों का सततः विकास भी करता है।